Hello Anil.
हाँ जी sir, good morning.
Good morning good morning. कहाँ से हो आप? अ, जयपुर से हो ना?
और कैसे? हाँ वैसे सर मैं वैसे जयपुर से हूँ, स्टडी मेरी जयपुर चल रही है, लेकिन मैं प्रॉपर होम टाउन मेरा चूरू है सर, राजस्थान।
अच्छा, राजस्थान से हो। ओके ओके ओके। नहीं, जो तुमने वो Resume में मेंशन किया था वो I think Jaipur का एड्रेस किया था ना?
Yes sir. यस सर सर मैं करंटली सर फोर ईयर से सर मैं जयपुर ही रह रहा हूँ सर।
अच्छा, अभी एग्जैक्टली क्या कर रहे हो?
सर अभी मेरी लास्ट ईयर चल रही है बीटेक फोर्थ ईयर में civil.
BTech fourth year last year, okay last year है अभी। क्या इसके बाद आगे क्या सोच रहे हो कुछ? क्या तुम्हारे माइंड में था क्वेश्चन, क्या प्रॉब्लम थी?
सर मेरा जाने का प्राइवेट सेक्टर में है सर। वैसे मैं सर सॉफ्टवेयर स्किल्स में ठीक है सर, मैं शुरुआत से ही सॉफ्टवेयर स्किल्स पे काम कर रहा हूँ।
ओके।
तो अभी अभी सर मैं जैसे जॉब भी मैंने स्टार्ट की थी, लेकिन ये अभी जैसे आपको पता है कि कोरोना की वजह से मुझे छोड़नी पड़ी सर दोबारा से।
ओके, तुमने जॉब स्टार्ट कर दिया था?
Sir yes sir.
Okay. हम्म। Corona को जैसे तुमको छोड़ना पड़ा उसको। job Site पे स्टार्ट किया होगा?
Yes sir. सर मेरे डिजाइनिंग फील्ड में था सर।
डिजाइनिंग फील्ड में।
डिजाइनिंग में जीआईएस का वर्क होता ना सर।
हाँ हाँ हाँ। और सिविल थ्री डी पे, सिविल थ्री डी यूज कर रहे थे?
यस सर, उसमें था सर। यस सर, और उसमें सर जैसे बेसिक उसमें autocad था सर। वैसे आपको पता है कि normal.
बेसिक autocad, हाँ वही civil three civil three D software रहा होगा। राइट।
Yes sir.
हाँ, अभी तुम्हारे माइंड में क्वेश्चन क्या है?
Yes sir. Sir question मेरा यही है कि जैसे सर मैं मुझे जैसे ये revit है, autocad है, स्केचअप प्रो, इनके सर मुझे टूल्स अच्छे से पता है, लेकिन सर मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा।
हम्म।
जैसे आगे कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन हो मैं खुद पुटअप भी नहीं कर पा रहा और उनको आंसर कैसे दूं सर.
देखो, आगे बढ़ने के इन द सेंस कि तुम सोच रहे हो कि मुझे किसी भी तरीके से इसमें अपना कैरियर बनाना है, राइट? ठीक है। तो देखो, कैरियर बनाने के लिए मैं तुम्हारा रिज्यूम देख रहा था।
Yes yes sir.
तुम्हारे रिज्यूम में तो पहली बात बहुत काफी मिस्टेक्स हैं इसमें, ठीक है। क्यों मिस्टेक्स है? मैंने देखा कि इसमें तुमने जैसे कि अपने आप को पूरी तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया कि मैं पास आउट ईयर क्या है मेरा।
Yes
तुम चलो अभी कॉलेज में हो तो परसुइंग लिखना चाहिए, ठीक है। बहुत शॉर्ट में अपने आप को तुमने डिस्क्राइब कर लिया था।
yes
फिलहाल जैसे तुमने तुमने अभी क्या सीखा है?
yes sir.
autocad सीखा है, स्केचअप सीखा है, मे बी revit भी सीखा होगा, राइट?
Yes sir.
तीन अच्छे सॉफ्टवेयर तुमने सीखा है। बस तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है कि तुमने उन सॉफ्टवेयर को पैकिंग नहीं किया है। अब तुम बोलोगे सर पैकिंग क्या होता है? पैकिंग मतलब ये कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आपको एग्जैक्टली सब अच्छे से आता है revit और स्केचअप और autocad, तो आप हो सकता है बरबली बोल दोगे कि यस सर आता है, ठीक है।
Yes sir.
लेकिन जब मैं बोलूंगा कि मुझे प्रूफ करो, तो क्या तुम्हारे पास ऐसा कुछ है जिसके माध्यम से तुम प्रूफ कर सको?
Yes.
तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, एक अच्छा सा अपना रिज्यूम जिसमें एक्सप्रेस हो या जिसमें ऐसा शो हो कि मुझे अच्छे से आता है क्या, जिस सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हो तुम्हारे स्केचअप, revit, autocad.
Yes sir.
दूसरी चीज, आपको अच्छे तरीके से एक पोर्टफोलियो तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। जब Portfolio तैयार करोगे और अपना रिज्यूम भेजोगे, मैं अगर मैं तुमसे बात किया, तुमने बोला कि सर आ, क्या बोलते हैं, मुझे आपके कंपनी में ज्वाइन करना है, मैं बोलूंगा कि Anil send me your resume और उसके साथ अगर आपने कुछ काम किया तो दिखाओ।
Yes sir. Yes sir.
आपने तुरंत पोर्टफोलियो बनाया, portfolio is just like a packing, ठीक है। मुझे ये कब बेच, हाँ मुझे ये कब बेचना है, बट ये कप अगर ऐसे बेचने जाऊंगा तो रोड पे मुझे तीन चार रुपए का बिक जाएगा, दस रुपए बीस रुपए का, राइट।
नहीं सर वो ये सर पोर्टफोलियो से अच्छा
बट इसी तो मतलब हाँ, अगर इसी को बढ़िया पैकिंग कर दिया तो खरीदते हो ना, मॉल्स में जाते हो तो ढाई सौ तीन सौ रुपए का एक कप बिक जाता है, ठीक है।
यस सर।
तो तुम्हें अपने आप को पैकिंग करना पड़ेगा। पैकिंग मतलब तुम्हें खुद को ब्रांड बनाने के लिए अच्छा सा पोर्टफोलियो बनाना है और अच्छा सा रिज्यूम बनाना है। अच्छा मतलब ये नहीं होता है कि बहुत डेकोरेट कर दिया, इसमें तुम्हारा रिज्यूम देखा बहुत डेकोरेशन के फॉर्म में है।
यस सर।
यहाँ से स्क्रीन अगर शेयर हो जाता है तो मैं तुमको दिखाता हूँ मिस्टेक।
हाँ जी सर।
हाँ तो अब देखो तुम्हारा जो रिज्यूम है, इस रिज्यूम में तुमने देखो मिस्टेक्स क्या क्या है तुम्हारे। आ, पहला मिस्टेक्स क्या है कि चलो ये तो नाम तुमने मेंशन कर दिया, not required to show your pictures, ठीक है, क्योंकि तुम्हारी शादी के लिए तो जा नहीं रहा है ये, तुम्हारे किसके लिए, जॉब के लिए जा रहा है, तो यहाँ पर तुम्हें Picture show करने की जरूरत नहीं है।
Yes sir. Yes sir.
दूसरी चीज ब्रदर, देखो आप कॉर्पोरेट में जा रहे हो तो वहां पर पर्सनल डिटेल्स आपका इतना मायने नहीं रखता, ठीक है, तो इसको आप लास्ट में रखिए।
Yes.
आपका मायने क्या रखता है, Objects and गोल, ठीक है, तो आपका ऑब्जेक्टिव्स आपको शो करना चाहिए, एक्सपेक्टिंग या चैलेंजिंग, तुम्हारा ऑब्जेक्टिव मैंने पढ़ा अच्छा है, ठीक है, बट तुमने ना अपने Skills को आ, क्या बोलते हैं यहाँ पर प्रॉपर प्रेजेंट नहीं किया है।
Okay sir. Yes sir. Yes.
जैसे तुमको revit स्ट्रक्चर आता है, तुमको स्केचअप प्रो आता है, autocad आता है, बट ये मुझे खोजना पड़ रहा है कि अच्छा स्केचअप बंदे को आता है, autocad आता है और ये आता है, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
तो ये आ, क्या बोलते हैं, ये जो तुमने पर्सनल लिखा है, hard working, honesty, timely communication वगैरह वगैरह, ये स्किल्स नहीं है ब्रदर, ये स्ट्रेंथ है, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Hard working मतलब लेबर होना हमारा स्ट्रेंथ है ना, ना कि हमारा ये क्या बोलते हैं स्किल है। तो पहले तो ये स्किल्स में Add नहीं होगा।
Yes sir.
दूसरी चीज आपका जो टेक्निकल में आप देख रहे हो operating AutoCAD service, create the understanding, ठीक है, तो ये समझ में नहीं आ रहा है। और सबसे ज्यादा जो आपकी जॉब लगने वाली है इसी पार्ट पे लगने वाला है, स्किल्स पे, Right.
Yes sir. Yes.
तो मतलब कि अभी Anil से मेरा क्या रिश्ता है, अनिल मेरे रिश्तेदार तो है नहीं, तो मैं इनको हायर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ इनके स्किल्स को देखूंगा, और जो तुम्हारा बहुत ही शॉर्ट में है।
Yes. नहीं sir.
दूसरी चीज Brother, आपने एजुकेशन में देखो, अब आपके एजुकेशन पे कहीं पे भी आपने मेंशन ये नहीं किया कि हमारा पास आउट ईयर परसेंटेज, हम कैसे जज करें कि आप कितने एजुकेटेड हैं, ठीक है, न ही Twelfth का न ही टेंथ का।
Yes sir. Yes sir.
तो ये क्या हो रहा है, आप बहुत शॉर्ट में ये समझाना चाह रहे हो कि देखो मेरे पीछे की हिस्ट्री में ज्यादा मत जाओ, ठीक है, मुझे बस ये थोड़ा सा आता है, अगर हायर करना है तो हायर करो, तो ये तुम्हारी सीवी जो है ना ये रिजेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तुमने autocad लिया, हाँ बोलो,
Sir मेरी ये सर मेरी ये प- करने का मेरे पहले सर मैंने जैसे डेट डाली हुई थी, जैसे ईयर में मैंने कैसे कर रहा हूँ, लेकिन सर मेरे प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे आपको पता होगा कि फ्रेशर के लिए कितना मुश्किल हो रहा है जॉब देखना।
करेक्ट करेक्ट,
मैं जैसे साइट मेरी क्रैक कर रहा हूँ, प्रॉब्लम तो क्या
तुम्हारी थोड़ी सी आवाज़ इधर उधर कट रही है,
कुछ भी आप नहीं
लगे तो अपना कैमरा बंद कर लो।
सर मैं तो कह रहा हूँ कि सर जैसे ओके सर।
हम्म, हाँ अब बोलो।
सर अभी आवाज आवाज आ रही है?
हाँ अब क्लियर है। हाँ बोलो लीना।
ये सर कि सर जैसे मैं पहले मैंने मैंने ना किया हुआ था सर, जैसे डेट डाली हुई थी परस्यूइंग था सर।
हम्म।
तो मैं एक इंटरव्यू में गया था, तो वहाँ पे इंटरव्यू में मैंने क्रैक भी किया है, लेकिन उन्होंने मुझे यही किया है कि जैसे आपकी आप बीटेक कर रहे हो, आपकी बीटेक हुई नहीं है तो हम आपको नहीं ले सकते, चाहे आपने कितना ही नॉलेज हो।
अच्छा। हाँ। करेक्ट। तो ये तो अभी तुम्हारे इस केस में भी हाँ चलेगा, मानता हूँ आपकी ये बात, ठीक है।
तब मैंने सर ये किया।
लेकिन ब्रदर अभी क्या होगा कि अभी तो आप पास आउट के लास्ट ईयर में हो ना, और अगर आपने यहाँ पर लिखा है तो पहली बात तो ये इलीगल हो गया कि अगर आपने बीटेक कंप्लीट नहीं किया है और आपने लिख रखा है तो दैट इज रॉन्ग, ठीक है।
Yes sir.
तो वैसे भी आपको कोई हायर नहीं करेगा, ये गलत है, ठीक है।
Yes sir.
तो इसलिए आप परसुइंग लिखिए, अगर उनको परसुइंग लड़का चल जाएगा तो दे विल हायर यू, नहीं चलेगा तो कोई फोर्स नहीं है।
Yes sir.
जो बड़ी बड़ी एमएनसीज होती हैं वो अच्छे एम्प्लॉय के लिए वो तीन तीन चार चार पाँच पाँच महीने वेट कर लेती हैं, they want a good employee.
Yes sir.
तो आप ये चीज़ को हटा दीजिए और सिंपल रिज्यूम बनाइए। अभी मैं एक बच्चे का रिज्यूम देख रहा था, मैं सोचा आपको सिंपल दिखाऊंगा।
Yes sir.
तो देखिए यहाँ पर एक रिज्यूम मैंने देखा, एक बच्चे ने भेजा था ये। अब देखो इसकी रिज्यूम, अब तुमको लगेगा अरे इस रिज्यूम में कुछ नहीं है, बट ये रिज्यूम बहुत ही खूबसूरत है।
Yes
क्यों? ये सिंपल एंड सोवर है।
yes sir.
कैसे सिंपल है? इसने शॉर्ट में अपना एड्रेस दे दिया, शॉर्ट में अपना नाम दे दिया, ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, यही हमारे काम की चीज़ है जिसे हम कॉन्टेक्ट करेंगे इसको।
Yes sir.
और इसने करियर ऑब्जेक्टिव बहुत अच्छे से लिख दिया।
Yes sir.
अब देखो इसका जो एकेडमिक है, इसने proper as a fresher present किया।
Yes sir.
तो जितने भी फ्रेशर हैं, जो भी लोग इसको वीडियो भी देखेंगे इसका, तो वो लोग ध्यान रखिएगा कि आपको इसी तरीके से अपना एकेडमिक दिखाना है। हायर डिग्री, लोअर डिग्री, उससे लोअर डिग्री, प्रॉपर इसने शो किया। प्लस जो हमारे काम की चीज है जिसपे एक कंपनी फोकस करती है वो ये है टेक्निकल स्किल्स।
Yes sir. Yes sir.
अब मुझे आइडिया हो गया कि इस बच्चे को autocad बहुत अच्छे से आता है भाई, revit आर्किटेक्चर का अच्छा नॉलेज है, इंस्केप का नॉलेज है, एमएस ऑफिस का। मेरी कंपनी के जो भी रिक्वायरमेंट है उससे अगर ये मैच खा रहा है तो तुरंत दो मिनट लगेगा, मैं इसको कॉल करूंगा, बोलूंगा कि जल्दी से तुम आ जाओ दिव्यांग और अपना इंटरव्यू के लिए तैयार हो जाओ, ठीक है।
Yes.
तो ये चीज जो है आपको ऐसे शो करना है।
Yes sir.
इसके बाद इसने अपना प्रैक्टिकल जो भी थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस वगैरह है ऐसा लिखा हुआ। अब देखो इसकी भी थोड़ी सी मिस्टेक्स है। इसने लिख रखा है यूजिंग autocad 2021, ये नहीं शो करना चाहिए, आपको जस्ट autocad लिखना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी कंपनी में गए वहां 2016 है तो आप क्या मना कर दोगे कि हमको तो 2021 चाहिए, Got it?
Yes sir. हम्म।
So don't mention year anyone, जो भी, हाँ जो भी लोग हैं ये मत करो।
नहीं नहीं sir. Yes sir.
और उसके बाद इसने को अपना ट्रेनिंग वगैरह जो सब शो करते हैं वो सब फिट है। और लास्ट में पर्सनल डिटेल्स। तो इस तरह से आपको भी मैं रिज्यूम का सैंपल भेज दूंगा।
Yes sir.
इस तरह से सिंपल रिज्यूम बनाइए, पहली चीज, ठीक है। और उसके बाद जब आप सिंपल रिज्यूम बनाओगे ब्रदर, तो फिर आप आराम से किसी को भेजोगे, प्लस एक पोर्टफोलियो अच्छा सा स्ट्रॉन्ग सा बनाओ, तो पोर्टफोलियो जब भेजोगे तो सामने वाला इंप्रेस होगा और आपके जॉब के लिए तैयार करेगा।
Yes sir. Yes sir.
मैं नहीं कर रहा हूं कि आप दस नई नई चीजें सीखो, नहीं, जो सीखा है इसको पैक करो। समझ गए मेरे थॉट को?
Yes sir.
हाँ, तो जब आप पैक करके किसी को भेजोगे तो डेफिनेटली ब्रदर बहुत अच्छे से अनिल लोग उसको प्रीफर करेंगे और लोग समझ जाएंगे हाँ यार मैंने एक अच्छे बंदे को हायर किया। अब आपके रिज्यूम को अभी देख के नहीं लग रहा है कि आप किस चीज़ के एक्सपर्ट हो, जबकि आप बोल रहे हो कि मुझे स्केचअप, revit, autocad अच्छे से आता है।
Yes sir.
Got it?
Yes sir.
और कोई क्वेश्चन?
Yes sir. Sir मेरा सर यही है कि सर मैं जैसे सर मैं दो जॉब एक साथ लेके चल रहा हूँ कि जैसे सर डिजाइनिंग का मेरा सर ड्रीम ही है सर, शुरुआत से मैं इसकी तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन साथ में मैं सर बैकअप लेके चल रहा हूँ कि जैसे साइट इंजीनियर का, तो ये सही है या गलत है सर?
और कोई? हाँ हाँ, गलत है, ठीक है। अभी तुम क्या करोगे, तुम पूरी तरीके से कंफ्यूज रहोगे जब तक तुम्हारा एक एम पर टारगेट नहीं होगा ना। तुम गलत मतलब कि इधर भी देखोगे उधर भी देखोगे, नो डाउट हो सकता है तुम साइड में लग जाओ, ठीक है, लेकिन फिर तुम ना फोकस होके उस चीज को सीख नहीं पाओगे।
Yes sir. Yes.
जैसे कि तुम्हारा अभी मेन फोकस मान लो है कि डिजाइन, तो आप केवल डिजाइन पर प्रैक्टिस करोगे, डिजाइन की जॉब सर्च करोगे, डिजाइन में अप्लाई करोगे, डेडिकेट हो गए आप, ठीक है।
Yes sir.
और जब डेडिकेट हो गए ना तो उसी के बारे में पढ़ोगे, उसी का नॉलेज ऐड करोगे, तो मुझे लगता है कि आपके लिए बेटर होगा कि एक डायरेक्शन पे ही चलो, ठीक है।
Yes.
देखो साइट के लिए कोई तुम्हें डायरेक्शन की जरूरत नहीं है।
तो सर आपके हिसाब से मुझे। Yes sir.
हाँ, साइट के लिए तुम्हें कोई रिक्वायरमेंट है ही नहीं, तुमने डिग्री किया है, तुम्हें साइट की रिक्वायरमेंट होगी वो लग जाएगी, वो कोई बैकअप तो हुआ ही नहीं ना।
यस सर, लेकिन सर नॉलेज है ना सर, जैसे इनका नॉलेज थोड़ा अलग है डिजाइनिंग का सर, हमें सॉफ्टवेयर स्किल पे ही पूरा डिपेंड रहना पड़ेगा sir.
करेक्ट। लेकिन जो साइट के फ्रेशर्स की जॉब होती है ना, उसमें एज सच कोई खास आपको पता होगा कि ज्यादा स्किल्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है।
Yes sir.
क्या आना चाहिए आपको, थोड़ा सा बीबीएस का नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा सा आपको कवर वगैरह का नॉलेज होना चाहिए, सेंटर लाइन का नॉलेज होना चाहिए, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है।
Yes sir.
तो ये बहुत बड़ी चीज नहीं है। तो आप ऑलरेडी आप साइट में जब आप डिजाइन में रहोगे तो ये सीखोगे ही सीखोगे ना, समझ गए।
Yes sir. Sir इसमें अच्छा करियर है क्या डिजाइनिंग में?
डिजाइन में ऑफकोर्स ज्यादा करियर है। डिजाइन में अच्छा करियर क्यों है ब्रदर, उसका रीजन बताता हूँ। उसका रीजन है कि सबसे पहला रीजन तो ये है कि आप ऑफिस जॉब करते हो, तो जब आप लैपटॉप पे हो, पूरी दुनिया का आप डिजाइन देख रहे हो, कौन क्या डिजाइन कर रहा है, रीड कर रहे हो, यहाँ पर पढ़ते रहते हो, एक्सप्लोर करने का आपको मिलता है।
Yes sir. Yes.
प्लस आप जब एक ऑफिस में काम करते हो तो दस और इंजीनियर, डिजाइन इंजीनियर आपके साथ होते हैं, उन्होंने कुछ सीखा है वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं, उन्होंने कुछ सीखा है और उन्होंने आपके साथ शेयर किया, आपका नॉलेज ब्रॉड हो रहा है। प्लस सैलरी के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो अगर डिजाइन में अगर आप देखोगे तो किसी को भी अगर डिजाइनिंग के लिए आ, कहीं पे भी तुम बड़ी एमएनसीज में अगर अप्रोच कर रहे हो तो हायर पैकेज देंगे। क्यों? क्योंकि उनका काम बाहर की कंट्रीज से आ रहा है, तो डेफिनेटली हो सकता है कुछ ऐसी कंपनीज है जिसमें आपका लग जाए, जिसमें आप एमएनसीज में, तो आपका पैकेज हाई हो जाएगा।
Yes.
अब यही चीज अगर मैं साइट पर बोलूँ तो साइट पर स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स तो आपको समझ में आएगा कि चलो, क्योंकि आप वहां पर अकेले हो इंजीनियर, बाकी सब तो लेबर हैं, राइट।
Yes sir. Yes sir.
तो आप हैंडल कर रहे हो साइट को, तो चलो बाकी स्टार्टिंग के दो तीन महीने तुमने देखा, अच्छा फुटिंग में ये हमको नहीं पता था, कॉलम में हमको ये नहीं पता था, सीखा। उसके बाद क्या, उसके बाद जो ग्रोथ का लेवल होता है बहुत लिमिटेड हो जाता है, बट डिजाइन में एक्सप्लोर करने को बहुत कुछ है, नया इनोवेशन कर रहे हो, नई चीजें सीख रहे हो, ये फायदा होता है।
Yes. Yes.
क्लियर है? तो अभी तुम क्या कर रहे हो, तुम शायद फाइनल ईयर के फाइनल सेमेस्टर में हो या फिर सेवन सेमेस्टर में हो?
Yes sir. सर अभी सेवन्थ के सर एग्जाम आएंगे जनवरी में।
जनवरी में सेवन का एग्जाम है, पहले तो इसको फोकस होकर एग्जाम दो, इसके बाद एट्थ सेम से ही अपने को जो तुमने सीखा है उसको ब्रांडिंग करने लगो, उसको एक्सीलेंट लेवल पर उसका पोर्टफोलियो बनाने लगो, ठीक है।
Yes.
और जैसे पोर्टफोलियो बनाओगे तो जिसको भेजोगे उसको समझ आ जाएगा कि तुम्हारा लेवल क्या है, तुम और अच्छा कर सकते हो या नहीं, सब आइडिया लग जाता है, ठीक है। तो आपका रिज्यूम बोलना चाहिए, resume is what, resume is your presentation.
Yes sir.
Resume मतलब कि आप हो क्या, ये रिज्यूम बताता है।
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir.
चलिए तो आप तैयारी करिए और wish you all the best.
Yes sir.
अच्छे से करिएगा, बाकी आप आगे कोई भी समस्या आएगी तो हम लोग तो मिलते रहेंगे, ठीक है। लेकिन यही कोशिश करिए कि इस प्रोसेस से जाइए आप, कि पैकिंग करिए खुद का और एक प्रोफाइल में ही फोकस करिए।
Okay sir.
यही आपकी समराइज है कि आप एक प्रोफाइल में फोकस करो, दो तीन प्रोफाइल में करोगे तो न इधर के न इधर के, और नो डाउट डिजाइन में आपको बहुत स्कोप मिलेगा, ठीक है।
नहीं नहीं सर, वो भी सर इसके मुझे जैसे सर ये सॉफ्टवेयर इतने बहुत है या फिर मुझे जैसे और भी करने चाहिए ऐड सर इसमें डिजाइनिंग में जाने के लिए?
देखो आ, कोई भी चीज होती है जब आप ज्यादा ऐड करते हो तो अच्छा होता है, बट कभी भी ज्यादा ऐड करने के चक्कर में अपनी क्वालिटी खराब मत कर दो।
यस।
जैसे कि मेरे पास एक, एक समझ गए क्वालिटी का मतलब क्या है कि अभी जैसे कि कुछ लड़के आते हैं, मेरे पास एक लड़का इंटरव्यू देने आया था, तो उसके पास उसने अपने रिज्यूम में थर्टीन सॉफ्टवेयर, तेरह सॉफ्टवेयर मेंशन कर रखे थे, ठीक है।
नहीं नहीं सर वो भी।
और मैंने उससे जस्ट एक क्वेश्चन पूछ लिया, staad.pro का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि उसने तेरह क्या मैंने कहा यार तो बड़ा टैलेंटेड आदमी लग रहा है, तो उसको staad.pro का फुल फॉर्म नहीं पता था, उसने स्टैड है, etabs है, पता नहीं कितने सॉफ्टवेयर दुनिया भर के कर रखे थे।
हम्म। Yes sir.
तो पहले जो सीखा है autocad, स्केचअप और revit, ये सीखा है, इसको हाई लेवल पे लेते चले जाओ।
Yes sir. Yes sir.
इसके बाद नो डाउट अगर आप 3ds max सीखते हो तो आपका ग्रोथ आगे अच्छा रहेगा, ठीक है। तो आगे के सॉफ्टवेयर सीखो, बट जो पुराना सीखा है उसकी पैकिंग करने के बाद, क्लियर है?
Yes sir. Yes sir. Yes.
तो ये चीज पर ध्यान दो कि हमें जो सीखा वो बेहतर रहे, उसके बाद नया तो सीखते रहेंगे, तो जर्नी है यार। अभी जो मैंने सीखा है, अब क्या इसका मतलब इतने मुझे रुकना चाहिए? नहीं, आज मैं नया चीज सीख रहा हूँ, राइट?
नहीं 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 sir.
लेकिन जो कर रहा हूं पहले वो बेहतर कर लूं, तब आगे के लिए जाऊं तो बेटर रहेगा।
Yes sir.
ठीक है अनिल?
Yes sir. Yes sir.
चलिए, होप आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। ठीक है, कैसा लगा आपको?
Yes sir. बहुत अच्छा लगा sir.
ओके ठीक है अनिल, तो मतलब इसको मैं इस तरीके से कर रहा हूँ जिससे कि आपके जैसे आपके कॉलेज में बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनको ये सेम डाउट आ रहा होगा।
Yes sir.
ठीक है, now if they watch this video तो उनको एक आइडिया लगेगा कि हाँ यार, आ, क्या बोलते हैं, अनिल को ये डाउट आया था तो मतलब यही डाउट तो मेरा भी है कि मुझे चीजें आती है, मैंने पैकिंग नहीं किया है, रिज्यूम बनाया है बट किसी से चेक नहीं कराया है, यही प्रॉब्लम्स आएंगी लोगों को ना, तो उनके भी डाउट्स क्लियर होंगे, प्लस आपके तो डेफिनेटली हो ही गए होंगे।
Yes sir. Sir. Yes sir. Yes sir.
चलिए, thank you so much for join. हाँ, okay okay.
Okay, thank you. Thank you sir. Okay.